हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है ghori fashion designer में। तो आज की वीडियो में हम बनाएंगे पलाजो पैंट का एक बहुत ही ब्यूटीफुल और खूबसूरत डिज़ाइन। तो इस डिज़ाइन को हम Dori और Cutwork के साथ बना के रेडी करेंगे। ये बिल्कुल नया डिज़ाइन है, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम Cutwork वाला डिज़ाइन रेडी करेंगे। तो ये मैंने दो कपड़े लिए हैं, एक मैंने सिंपल कपड़ा लिया है और एक कपड़े के ऊपर मैंने उल्टी साइड में कैनवास पेपर चिपकाया हुआ है, ये आप देख सकते हो। तो इस कपड़े के ऊपर हम Cutwork वाले डिज़ाइन की मार्किंग करेंगे और इसको हम एक साइड में हटा देंगे। तो इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने रखी है पौने तीन इंच, ये आप देख सकते हो। और इस पे मैंने दो लाइन लगाई हुई है। इसके बीच में जो गैप है वो मैंने रखा है पौने दो इंच का। इस पौने दो इंच के गैप में हम Cutwork वाला डिज़ाइन मार्किंग करेंगे। तो ये मैंने एक पेपर पे Cutwork का डिज़ाइन कट कर लिया है। आप चाहें तो ये बुकरम पे भी कट कर सकते हैं। अब इसको हम ऐसे रखेंगे और इसी के बराबर हम मार्किंग कर देंगे। ये देखिए, ऐसे रखते हुए हम इसके बराबर इस पे मार्किंग कर लेंगे। तो ये हमारी Cutwork की मार्किंग रेडी हो गई है, आप देख सकते हो। अब इसके बाद देखिए, इस कपड़े को हम इसके नीचे ऐसे रखेंगे और अब हमने जो मार्किंग की है इसी मार्किंग के ऊपर हम इस पे सिलाई लगाएंगे यहाँ पे। तो ऐसे करके हमको इस पे सिलाई लगानी है और धीरे-धीरे आप मशीन को चलाइए ताकि आपके डिज़ाइन में अच्छी फिनिशिंग आए। तो बस इसी तरीके से हम पूरी मार्किंग के ऊपर सिलाई लगा लेंगे। तो ये मैंने पूरी मार्किंग के ऊपर सिलाई लगा ली है। अब यहाँ से हम एक पैर का मार्जिन रखेंगे और इसकी कटिंग कर देंगे। तो ये ऐसे मैंने इसकी कटिंग कर ली है, आप देख सकते हो। अब इसके बाद हम यहाँ पे ऐसे कट लगाएंगे और ध्यान रखना है सिलाई नहीं कटनी चाहिए। तो सभी कोनों पे मैंने इस तरीके से कट लगा लिया है। अब जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है हम इसकी कटिंग कर देंगे और अब इस डिज़ाइन को हम सीधा करेंगे। तो ऐसे हमारा डिज़ाइन सीधा हो जाएगा। ये देखिए, ये देखिए ऐसे हमको डिज़ाइन सीधा कर लेना है। तो ये मैंने डिज़ाइन सीधा कर लिया है और इस पे मैंने प्रेस भी कर ली है। अब इसके बाद यहाँ पे हम इसमें सिलाई लगाएंगे ताकि नीचे वाला कपड़ा इसमें अच्छे से जॉइन हो जाएगा।
तो ये मैंने इस पे सिलाई लगा ली है। अब इसको तो हम एक साइड में रख देंगे। इसके बाद हम दूसरा पैटर्न तैयार करेंगे। तो पैटर्न तैयार करने के लिए हमें कुछ डोरी बनानी है। तो इस कपड़े की चौड़ाई मैंने डेढ़ इंच रखी है। अब इसको हम दोनों साइड से ऐसे मोड़ेंगे और एक बार बीच में से ऐसे मोड़ देंगे और इसकी खुले वाली साइड पे हम सिलाई लगा लेंगे। और अब इसमें से हम दो दो इंच के पीस कट करेंगे। ये देखिए, यहाँ से इसे पकड़ेंगे और इसको बराबर मोड़ देंगे और इसे मोड़ने के बाद में हम एक साथ में इनकी कटिंग कर देंगे। तो ऐसे ही मैंने और पीस भी बना लिए हैं, ये आप देख सकते हो। अब हम इनको एक साइड में रखेंगे और ये मैंने कपड़ा लिया है और इस कपड़े की जो चौड़ाई है वो मैंने सवा तीन इंच रखी है और इसके बीच में जो गैप है वो मैंने सवा दो इंच का रखा है और इस पे दोनों साइड में मैंने सीधी लाइन खींची हुई है। और ये जो मैंने निशान लगाए हैं ये मैंने एक एक इंच की दूरी पे लगाए हैं, ये आप देख सकते हो। ये देखिए, एक एक इंच की दूरी पे मैंने निशान लगाए हैं और ठीक इनके सामने मैंने इस साइड में भी एक एक इंच की दूरी पे ही निशान लगाए हैं। अब जो हमने ये डोरी के पीस कट किए हैं इनको हम ऐसे मोड़ेंगे और यहाँ पे हम ऐसे रखेंगे, इस निशान के ऊपर रखना है और इस पे सिलाई लगानी है। तो अंदर वाली साइड कम से कम हम एक पैर इसको बाहर निकालेंगे जिसमें हमारी डोरी अंदर चली जाए, इतना हम इसमें गैप रखेंगे। ये देखिए, तो जो हमने निशान लगाया है इस निशान से कम से कम आधा इंच अंदर की तरफ रखते हुए हम इन पे सिलाई लगाएंगे और एक एक इंच की दूरी पे हम पूरे कपड़े के ऊपर अटैच कर लेंगे और इसी तरीके से हम कपड़े की दूसरी साइड में भी अटैच कर लेंगे। तो मैं दोनों साइड में एक जैसे ही अटैच करूँगी। तो दोनों साइड में अटैच करने के बाद में फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए, मैंने दोनों साइड में एक जैसे डोरी अटैच कर ली है, ये आप देख सकते हो। ये देखिए, तो पैटर्न हमारा रेडी हो गया है। अब इस पे हम Cutwork वाला पैटर्न अटैच करेंगे। तो ये इसकी सीधी साइड है, तो सीधी साइड को हम ऐसे करेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, जो हमने ये पहले वाली सिलाई लगाई है, ये वाली, तो इस सिलाई को दबाते हुए हम इस पे सिलाई लगाएंगे ताकि वो सिलाई हमारी बाहर की तरफ नज़र ना आए। तो ये लीजिए, यहाँ पे मैंने सिलाई लगा ली है। अब इसको हम ऐसे सीधा करेंगे, ये देखिए, और इस पे हम एक पैर की सिलाई लगा लेंगे।
तो ये सिलाई भी मैंने लगा ली है। अब इसमें हम अपने प्लाजो को अटैच करेंगे। तो जितनी इस डिज़ाइन की चौड़ाई है उतनी लंबाई आपको अपने प्लाजो की कम रखनी है और इसको हम ऐसे रखेंगे और इस पे हम सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर भी आपको सेम ऐसे ही सिलाई लगानी है। जो पहले वाली सिलाई है उस सिलाई को दबाते हुए सिलाई लगानी है। और अब इस पे हम एक पैर वाली सिलाई लगा लेंगे। तो ये हमने सिलाई लगा के डिज़ाइन रेडी कर लिया है। अब हम एक पतली सी लंबी डोरी लेंगे। तो कुछ इस तरीके से ये बन गया है और ये मैंने डोरी ली है। अगर आपको डोरी बनाना नहीं आता है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, वहाँ पे जाके आप डोरी बनाना सीख सकते हैं। तो आपको एक लंबी सी डोरी बनानी है और अब हम लेंगे एक सेफ्टी पिन और इसकी मदद से हम इस डोरी से डिज़ाइन बनाएंगे। तो डिज़ाइन हमको कैसे बनाना है, देखिए पहले हम इसमें डालेंगे इसको, ऐसे नहीं डालना है, इस साइड से डालना है, ये देखिए। और अब हम डोरी को ऐसे आगे की तरफ खींच लेंगे और अब हम इसी तरीके से ऊपर वाली डोरी में डालेंगे। तो ऊपर वाली डोरी में भी हम इसी साइड से डालेंगे। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, उल्टी सीधी डोरी आपको नहीं डालनी है, एक साइड से ही डालेंगे। ये देखिए फिर से हम इसी साइड से डालेंगे तो ये डिज़ाइन हमारा कुछ इस तरीके से बनता जाएगा। तो बस इसी तरीके से हम पूरी डोरी डाल के डिज़ाइन को कंप्लीट कर लेंगे। तो मैं आपको पूरा डिज़ाइन कंप्लीट करके फिर दिखाती हूँ कि हमारा डिज़ाइन कैसा लगेगा। तो लीजिए मैंने पूरा डिज़ाइन कंप्लीट कर लिया है। आप देख सकते हो कितना सुंदर लग रहा है ना हमारा ये डिज़ाइन। तो ये बिल्कुल नया डिज़ाइन है और ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है पहनने के बाद में। तो अब हम इस पे फिटिंग वाली सिलाई लगा लेंगे और फिटिंग वाली सिलाई लगाने के बाद में मैं आपको पहन के भी दिखाती हूँ। तो पहनने के बाद में कुछ ऐसा दिखेगा हमारा डिज़ाइन। आप देख सकते हो कितना सुंदर लग रहा है ना हमारा डिज़ाइन। तो आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you.